Hello guys, welcome to back my YouTube channel. तो चलिए गाइस, आज हम बात करने जा रहे हैं Aldrop के बारे में। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, हमने इस स्क्रीन के सामने में इस Aldrop को लेके आया हुआ है, जो कि ये 12 एम mm का Aldrop है। तो चलिए हम आज इसकी सारी डिटेल्स को जान लेते हैं कि किस तरह का रहता है और ये कहाँ लगाया जाता है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि हम इस तरह की नई नई अपडेट्स आप तक पहुँचा सके। लाइक एंड कमेंट करके बताएँ कि वीडियो कैसा लगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। इस तरह से देख पा रहे हैं आप कि यह सुपर इंडिया कंपनी ने इसे मैन्युफैक्चर किया हुआ है। द हार्डवेयर कलेक्शन, ये हार्डवेयर दुकान में आपको अवेलेबल हो जाती है। इस तरह से आप देख सकते हैं, इसकी एमआरपी इसमें डली हुई नहीं है। आप किसी भी हार्डवेयर में जाके इसकी एमआरपी को भी जान सकते हैं और हम आपको इस वीडियो में बता भी देंगे कि इसकी एमआरपी क्या होती है। यह आठ इंच की Aldrop है। तो चलिए हम इसे खोल के दिखा देते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, हमने इसे खोल लिया है और ये काफ़ी अच्छी पन्नी में इसे पैक किया गया है। देख पा रहे हैं आप कि ये एसएस से बनी हुई Aldrop है। इसमें आपको मेटल में भी अवेलेबल हो जाती है, जो कि हमने एक अलग से उसका वीडियो अपने चैनल पे अपलोड करके रखा हुआ है। आप हमारे चैनल पे जाके उस वीडियो को देख सकते हैं और सीख सकते हैं कि इस Aldrop का यूज़ कहाँ पे किया जाता है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये Aldrop, इसमें वेलकम भी लिखा हुआ है। इस तरह से इसमें डिज़ाइंस बनी हुई है और यह इस तरह की डिज़ाइन में इसीलिए बनाया गया है क्योंकि इसे पीछे वाले साइड में लगाया जाता है या सामने वाले साइड में लगाया जाता है। यह आपको सिंगल सिंगल पीस अवेलेबल हो जाते हैं और आप देख पा रहे हैं कि ये नट बोल्ट में है, जो कि इसमें कैरिज बोल्ट को लगाया जाता है। हमने कैरिज बोल्ट को अगर आपको नहीं पता है तो हमारे चैनल पे जाके उस कैरिज बोल्ट को भी जान सकते हैं कि वो कैरिज बोल्ट क्या होता है और उस कैरिज बोल्ट को देख के जान सकते हैं कि उसका यूज़ कहाँ किया जाता है। यह सारी किट में आपको अलग-अलग अवेलेबल हो जाते हैं। ये सिंगल सिंगल पार्ट्स आपको अवेलेबल हो जाते हैं। जो कि इसकी प्राइस की बात की जाए तो इसकी प्राइस मार्केट में बिल्कुल ही कम रहती है। आपको यह सौ रुपये से एक सौ बीस रुपये के बीच में एसएस का Aldrop मिल जाता है और इसमें अगर इससे लो प्राइस में चाहिए तो भी मार्केट में आपको अवेलेबल हो जाता है, जो कि सिक्सटी से एट्टी रुपीज़ के बीच में मिल जाता है। तो इस तरह से आप देख के समझ ही गए होंगे कि इसकी क्वालिटीज़ क्या होती है। इस तरह से देख लिया आपने कि ये सारा एसएस से बना हुआ है, स्टील से बना हुआ है और इसमें आपको जो बड़ा साइज है, हमने ट्वेल्व एम एम बताया, बारह एम एम, इससे बड़ा आपको चौदह एम एम जो कि दस इंच कहलाता है, उसका वीडियो हमने अपने चैनल पे एक अलग से अपलोड करके रखा हुआ है। आप हमारे चैनल पे जाके उस वीडियो को देख सकते हैं और सीख सकते हैं, उसके बारे में जान सकते हैं कि उसका यूज़ कहाँ किया जाता है और वह किस तरह का रहता है। तो है गाइस, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और आप इसी तरह से हार्डवेयर से जो भी रिलेटेड वीडियोस है, जो भी प्रॉब्लम्स है, आप हमारे चैनल पे जाके देख सकते हैं और सीख सकते हैं। उन सारे टूल्स के बारे में भी जान सकते हैं जो कि हार्डवेयर में डेली रनिंग में यूज़ होते हैं। मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.